हेलो दोस्तों, वेलकम. आज मैं जिस यूनानी दवा के बारे में जानकारी देने वाला हूं इसका नाम है majun aqrab, जो ज़हरीले काले बिच्छुओं से बनाई जाती है। आज के इस विडियो में आप जानेंगे इस दवा का नुस्खा यानी कि इसका कम्पोजीशन, बनाने का तरीका, इसके फ़ायदे और इस्तेमाल के बारे में। तो आइए सब कुछ विस्तार से जानते हैं। majun aqrab, जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है, अकरब का मतलब होता है बिच्छू। अकरब एक अरबी शब्द है। माजून का मतलब होता है चटनी या हलवा के तरह की दवा। तो ये सबसे पहले जानते हैं majun aqrab का कम्पोजीशन। इसे बनाने के लिए आपको चाहिए होगा काकनज की जड़ 15 ग्राम, जितियान रूमी यानी कि रूमी पशान भेद 13.5 ग्राम, जुंदबे दस्तर 12 ग्राम, अंतर्धूम में जलाया हुआ काला बिच्छू 10.5 ग्राम, सफ़ेद मिर्च 8 ग्राम, काले मिर्च 8 ग्राम और सौंठ 5 ग्राम। ये जानते हैं majun aqrab बनाने का तरीका। इसे बनाने का तरीका बहुत ही आसान है। सभी चीज़ों को कूट पीसकर बारीक कपड़छन चूर्ण बना लें। अब इस चूर्ण के कुल वज़न का 3 गुना असली शहद लेकर चूर्ण को अच्छी तरह से इसमें मिलाकर रख लें। बस यही majun aqrab है। वैसे यह बना बनाया मार्केट में मिल जाता है। इसे ऑनलाइन ख़रीदने का लिंक वीडियो की डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, जहां से आप घर बैठे ऑनलाइन खरीद सकते हैं। आप जानते हैं majun aqrab ke fayde. यह किडनी और मूत्राशय की पत्थरी को चूर चूर कर निकाल देती है। पत्थरी, पत्थरी के दर्द और पेशाब की जलन दूर करने के लिए ही इसका इस्तेमाल किया जाता है। majun aqrab का डोज और इस्तेमाल करने का तरीका। 500 एम जी से 1 ग्राम तक सुबह सवेरे 2 कप अर्क सौंफ और 1 कप शरबत मजूरी मिक्स कर इसे लेना चाहिए, या फिर स्थानीय वैद्य या हकीम जी की सलाह के अनुसार ही इसका इस्तेमाल करना चाहिए। तो दोस्तों, यह थी आज की जानकारी majun aqrab के बारे में। इसके बारे में कोई सवाल हो तो कमेंट कर पूछिए, आपके सवालों का स्वागत है। आज के लिए इतना ही। अब इस वीडियो को अपने कॉन्टैक्ट के सभी लोगों को शेयर कर दीजिए, तभी दूसरे लोगों का भी भला हो सकता है। जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, और अगर आप चैनल पर नए नए आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर घंटा को दबा दीजिए। अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को फॉलो कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। स्वस्थ रहें, सुखी रहें। जय हिंद, जय आयुर्वेद।